हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. और बच्चों, मैं हूं प्रज्वल सिंह, आपका Chemistry मेंटर। बच्चों यहाँ पर मैं आपका स्वागत करता हूं। आज बच्चों हम आपका देखेंगे निविड संकुलन क्या होता है, पैकिंग इफिशियंसी को हम बच्चों कहते हैं संकुलन क्षमता। इसके बाद बच्चों इसको हम देखेंगे यहाँ पे निविड संकुलन व हम बच्चों समन्वयन संख्या देखेंगे और निविड संकुलन के बच्चों हम प्रकार देखेंगे, यह होता क्या है और इसके विषय में हम जानें। सबसे पहले बच्चों हम यहाँ पर देखते हैं आपका निविड संकुलन। जैसे बच्चों आपके कुछ हमने गोलाकार परमाणु को बच्चों हमने यहाँ पर ले रखा है, गोलाकार अवयवी कणों को ले रखा है। अगर बच्चों इन अवयवी कणों को हम इस प्रकार से व्यवस्थित करें कि इनके बीच की जो रिक्त स्थान हो, जो रिक्त स्थान हो बच्चों, वह क्या हो, न्यूनतम हो। यदि हम इन अवयवी कणों को इस प्रकार से व्यवस्थित करें कि इनके बीच का रिक्त स्थान क्या हो बच्चों, न्यूनतम हो, तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, निविड संकुलन कहते हैं। क्या कहते हैं, निविड संकुलन। जैसे बच्चों ये आपको जैसे हम इस प्रकार से भी अरेंज कर सकते हैं आपका। अब बच्चों इनके बीच की रिक्त स्थान क्या हो गई बच्चों, न्यूनतम हो गई। यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान ज़्यादा है और यहाँ पर रिक्त स्थान क्या है बच्चों, कम है। जैसे कि आपका कोई प्लेट है और उसमें बहुत सारे लड्डू रखे हुए हैं बच्चों। अब बहुत सारे लड्डुओं को हम क्या कर सकते हैं, एक निश्चित क्रम से, एक निश्चित व्यवस्था से हम उन्हें व्यवस्थित कर सकते हैं। तो जब उन्हें व्यवस्थित कर लेंगे, अगर उनके बीच की न्यूनतम स्थान रहे तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, निविड संकुलन कहते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, निविड संकुलन। वह व्यवस्था वह व्यवस्था जिसमें वह व्यवस्था जिसमें अवयवी कणों के बीच जिसमें अवयवी कणों के बीच की दूरी बीच की दूरी क्या हो बच्चों, न्यूनतम हो। क्या हो, न्यूनतम हो, तो उसे निविड संकुलन तो उसे निविड संकुलन कहते हैं। तो बच्चों इसे हम क्या कहते हैं? निविड संकुलन कहते हैं। तो वह व्यवस्था जिसमें परमाणु के बीच की दूरी न्यूनतम हो, उसे हम क्या कहेंगे बच्चों? निविड संकुलन कहेंगे। अब बच्चों अगर हम बात करें आपकी अगली पॉइंट जो लगी हुई है, समन्वयन संख्या, कोऑर्डिनेशन नंबर है बच्चों। अब ये क्या होती है, आओ इसको हम जानें। क्या बच्चों? समन्वयन संख्या, समन्वयन संख्या, कोऑर्डिनेशन नंबर। अब बच्चों जैसे कि हमने एक व्यवस्था बच्चों यहां पर बनाई, अगर बच्चों यहां का कोई हम परमाणु को ले ले, जैसे बच्चों हमने इस परमाणु को ले लिया, सेलेक्ट कर लिया इस परमाणु परमाणु को बच्चों, तो ये कितने परमाणु के संपर्क में है बच्चों? दो। एक बच्चों यहां पर है और एक क्या है बच्चों यहां पर है, एक यहां पर है और एक कहां पर है बच्चों? यहां पर है। तो अब बच्चों समन्वयन संख्या क्या होती है? तो ठीक है बच्चों, ये परमाणु देखिए कितने परमाणु के संपर्क में है, कितने परमाणुओं को। ठीक है बच्चों, अब देखिए आपकी जो दूसरी पॉइंट है बच्चों यहाँ पर समन्वयन संख्या है, यह क्या होती है बच्चों? Coordination number. तो बच्चों यहाँ पर ध्यान दीजिए, जैसे कि हमने यहाँ पर एक संकुलन किया है बच्चों, निविड संकुलन किया हुआ है। तो यदि हम बच्चों यहाँ पर देखें कि अगर हम इस वाले परमाणु को पकड़ें, इस वाले परमाणु से देखें तो ये कितने के संपर्क में बच्चों? एक, दो, एक और दो, दो के संपर्क में है बच्चों। तो कोई भी परमाणु, कोई भी परमाणु जितने परमाणुओं के संपर्क में रहता है, कोई भी अवयवी कण जितने अवयवी कणों के संपर्क में रहता है वह उसकी क्या कहलाती है? समन्वयन संख्या कहलाती है। तो बच्चों हमने यहाँ से क्या सीखा? समन्वयन संख्या क्या होती है? वह संख्या या कोई परमाणु जितने परमाणुओं के संपर्क में रहता है, जितने परमाणुओं को टच करता है, जितने अवयवी कणों को टच करता है, छूता है, उसे हम क्या कहेंगे? उसकी समन्वयन संख्या कहेंगे। तो आ जाइए, समन्वयन संख्या क्या होती है बच्चों? तो क्या बच्चों, कोई परमाणु या अवयवी कण ही बच्चों लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अवयवी कण आपके परमाणु भी हो सकते हैं, अणु भी और आयन भी। तो कोई अवयवी कण, अवयवी कण क्या हो सकते हैं बच्चे आपके? परमाणु, अणु तथा आयन, कुछ भी हो सकते हैं बच्चों। परमाणु, अणु या आयन। कोई अवयवी कण जितने निकटवर्ती जितने निकटवर्ती कणों के संपर्क जितने निकटवर्ती कणों के संपर्क में रहता है वह उसकी वह उसकी समन्वयन संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है बच्चों? समन्वयन संख्या कहलाती है। और समन्वयन संख्या क्या कहते हैं बच्चों? Coordination number. तो इसलिए हम इसको सी एन से प्रदर्शित करते हैं। क्या बच्चों? इसको सी एन से प्रदर्शित किया जाता है, इसको सी एन से प्रदर्शित किया जाता है। तो ये रही बच्चों निविड संकुलन क्या होती है और बच्चों समन्वयन संख्या क्या होती है। अब देखेंगे निविड संकुलन के प्रकार। अब बच्चों हम परमाणुओं को, हम अणुओं को या आयन को किस प्रकार से व्यवस्थित कर सकते हैं, उसके आधार पर निविड संकुलन कितने प्रकार के होंगे बच्चों, आओ उसका हम डिस्कशन करें। तो बच्चों यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि अवयवी कणों की व्यवस्था के आधार पर, अवयवी कणों के व्यवस्था के आधार पर निविड संकुलन तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन बच्चों? एक विमी निविड संकुलन, दूसरा बच्चों द्विविमी निविड संकुलन, और थर्ड क्या है बच्चों? त्रिविमी निविड संकुलन। तो निविड संकुलन तीन प्रकार के रहे बच्चों, एक विमी, द्विविमी और तीन विमी रहे। तो बच्चों एक विमी निविड संकुलन क्या होता है? अगर आपके परमाणु एक विमा में व्यवस्थित हों, कितने बच्चों? एक विमा में, तो उसको क्या बोलते हैं? एक विमी निविड संकुलन। अगर आपके यही परमाणु दो विमाओं में व्यवस्थित हो तो इसको क्या बोलते हैं? द्विविमी निविड संकुलन। अगर यही तीन विमाओं में व्यवस्थित हो, उसे हम क्या बोलेंगे? त्रिविमी निविड संकुलन। तो इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई होगी। आओ हम आगे बढ़े। तो बच्चों देखिए, एक विमी निविड संकुलन क्या होता है कि वह व्यवस्था जिसमें अवयवी कण एक विमा में व्यवस्थित हों, चाहे एक्स के सापेक्ष, चाहे वाई के सापेक्ष, चाहे जेड के सापेक्ष, उसको हम क्या कहते हैं? एक विमी निविड संकुलन कहते हैं। अगर आपके अवयवी कण <coughs> दो विमाओं में व्यवस्थित हों तो उसको द्विविमी निविड संकुलन कहते हैं। और तीन विमा बच्चों त्रिविमी और द्विविमी निविड संकुलन बच्चों दो प्रकार से हो सकता है, दो प्रकार से हो सकता है। कैसे बच्चों? तो ठीक है बच्चों, हमने आपका छह परमाणु लिया था बच्चों। देखिए छह को हम कैसे व्यवस्थित करते हैं। तीन बच्चों इस प्रकार से रखा, तीन हमने बच्चों किस प्रकार से रखा, इस प्रकार से रखा। आपकी छह के बच्चों हम नौ ले लेते हैं और आपको समझ में आएगी। तो देखिए एक व्यवस्था हमने इस प्रकार से बनाई और एक व्यवस्था इस प्रकार से बच्चों बनाइए। तो इसे हम फिर से दूसरे मार्कर से बच्चों बना देते हैं जो कि आपको समझ में आए। आगा जो बच्चों गर्त है इसमें मैंने परमाणु को रख रहे, देखिए। तो बच्चों <coughs> अगर आप यहाँ पे देखें बच्चों तो यहाँ पे जो परमाणु के केंद्र है एक दूसरे के क्या बच्चों सीध में है। और यदि बच्चों हम इसकी समन्वयन संख्या निकालें तो यहाँ बच्चों ध्यान, कितने परमाणु के संपर्क में बच्चों, इसके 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 और बच्चों इसके। तो ये क्या <coughs> अगर बच्चों में इसकी समन्वयन संख्या निकालें तो ये इसके फिर इसके फिर इसके और इसके संपर्क में है। तो ये आकृति क्या बन रही है बच्चों, क्या बन रही है? वर्ग बन रही है। क्या बन रही है? वर्ग बन रही है। और चार परमाणु के संपर्क में है बच्चों, कितने परमाणु के? चार। तो इसको हम क्या कहेंगे? वर्ग निविड संकुलन, द्विविमीय वर्ग निविड संकुलन। और इसकी उपसहसंयोजन संख्या या समन्वयन संख्या कितनी होती है? चार होती है। अगर बच्चों यहां पर हम देखें, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं बच्चों, तो कितने परमाणुओं के संपर्क में ये? एक दो तीन चार पाँच छः। कितने परमाणु के संपर्क में बच्चों? छह। और आकृति क्या बन रही है बच्चों? षटकोणी। क्या बन रही है बच्चों? षटकोणी। इस प्रकार से, इस प्रकार से। तो इसको क्या कहें बच्चों? षटकोणी निविड संकुलन। तो द्विविमी निविड संकुलन दो प्रकार के बच्चों, कौन कौन?
वर्गाकार निविड़ संकुलन या द्विविमी वर्गाकार निविड़ संकुलन, द्विविमी षटकोणी निविड़ संकुलन बच्चों। और इसकी उपसहसंयोजन संख्या बच्चों काउंट करेंगे, एक दो तीन चार और पाँच और छः। कितनी होती है बच्चों? छह होती है। यहां तक बच्चों हमने अध्ययन कर लिया, यहां तक बच्चों हमने पढ़ लिया। और बच्चों इसके थियरी की बात कल हम इसे लिखा देंगे नेक्स्ट लेक्चर में। और इसके बाद बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में आपका हम त्रिविमी निविड़ संकुलन क्या होता है इसको भी बच्चों हम आपका देख लेंगे। I hope बच्चों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप बच्चों इसको लाइक कीजिएगा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में बच्चों शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों जय हिंद जय भारत।